एक ऐसा रहस्यमय मंदिर जो बंद होता है मात्र दो मिनट के लिए। भारत के रहस्यमय मंदिर में से एक मंदिर जहां पुजारी लेकर खड़े होते हैं हाथ में कुल्हाड़ी। एक ऐसा मंदिर जहां पर स्थित मूर्ति से नहीं होती है भूख बर्दाश्त। भारत में बहुत सारे रहस्यों से भरे मंदिर हैं। इनमें से यह एक मंदिर जहां पर लगाया जाता है दस बार भोग। क्या है 1500 साल पुराने इस मंदिर में ऐसा खास कि भगवान श्री कृष्ण को दिन में दस बार लगाया जाता है भोग? क्यों मंदिर के पुजारी खड़े रहते हैं कुल्हाड़ी लेकर हाथ में? इन दो मिनट में ऐसा क्या होता है? इसके बाद मंदिर का ताला तोड़ दिया जाता है। भोग ना लगने पर क्यों सूख जाती है श्री कृष्ण जी की प्रतिमा? आखिर क्या है इस चमत्कारी मूर्ति का रहस्य जिसे आज तक कोई भी नहीं जान पाया? आखिर कहाँ है ये स्थित मंदिर? यह जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। इस मंदिर के बारे में आपको कुछ ऐसे रहस्य जानने को मिलेंगे जिसे सुनकर आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। दोस्तों, आज हम आपको 1500 साल प्राचीन एक ऐसे रहस्यमयी मंदिर के बारे में बताने जा रहे हैं जो 24 घंटे में सिर्फ दो मिनट के लिए बंद होता है। दोस्तों, thiruvarppu sree krishna मंदिर नाम से जाना जाने वाला भगवान श्री कृष्ण का ये अनोखा तथा चमत्कारिक मंदिर स्थित है केरल के कोट्टयम जिले के thiruvarppu में। यह मंदिर बहुत ही रहस्यमयी मंदिर माना जाता है क्योंकि यहाँ पर स्थित भगवान श्री कृष्ण की मूर्ति को बहुत भूख लगती है। माना जाता है कि अगर समय पर इन्हें भोग ना लगाया जाए तो यहाँ पर स्थित श्री कृष्ण की मूर्ति पतली हो जाती है। आखिर ऐसा कैसे मुमकिन है? इस बात का सवाल हर किसी के मन में ज़रूर उठेगा, लेकिन ये सत्य है। इसलिए यहाँ पर स्थित श्री कृष्ण जी की प्रतिमा को दिन में दस बार भोग लगाया जाता है। माना जाता है कि भगवान श्री कृष्ण केवल दो मिनट के लिए आराम करते हैं, इसीलिए मंदिर को सुबह 11:58 पर बंद किया जाता है और दो मिनट बाद यानी कि बारह बजे पुनः खोल दिया जाता है। इस समय मंदिर के पुजारी हाथ में ताले की चाबी और कुल्हाड़ी लेकर खड़े रहते हैं। अगर किसी कारणवश मंदिर का ताला नहीं खुलता तो पुजारी मंदिर का ताला तोड़ देते हैं। ऐसा इसलिए किया जाता है क्योंकि अगर दो मिनट बाद मंदिर खोलने में देर होती है तो भगवान श्री कृष्ण सूख जाते हैं और उनके कमर की पट्टी भी खिसक कर नीचे आ जाती है। इस मंदिर के पुजारी टेम्पल मिस्ट्री के बारे में बताते हैं कि लगभग पचास साल पहले उनके पिता इस मंदिर के पुजारी थे। नियम अनुसार उनके पिता ने इस मंदिर को 11:58 पर बंद किया और फिर दो मिनट बाद जैसे ही मंदिर को खोलना चाहा तो वे मंदिर के कपाट नहीं खोल पाए। काफ़ी प्रयासों के बाद जब ताला नहीं खुला तो उन्होंने कुल्हाड़ी से वार कर ताला तोड़ा। इसके बाद पुजारी ने मंदिर के अंदर जो देखा उसको देख के सभी के होश उड़ गए, क्योंकि मंदिर खोलने में विलंब होने के कारण और समय पर भोग ना लगने के कारण श्री कृष्ण जी की कमर की पट्टी नीचे तक खिसक कर आ गई थी। तब इस श्री कृष्ण की मूर्ति को भोग लगने में कोई देरी ना हो, इसीलिए पुजारी मंदिर कुल्हाड़ी लेकर हाथ में खड़े रहते हैं। दोस्तों, माना जाता है कि एक बार ये मंदिर अन्य मंदिरों की तरह ही ग्रहण काल के समय बंद हुआ था। इसके बाद जब मंदिर खोला गया तो सब हैरान हो गए। भगवान श्री कृष्ण भूख के कारण पतले हो गए थे और उनकी कमर की पट्टी भी नीचे तक खिसक गई थी। उस वक्त शंकराचार्य जी मंदिर में उपस्थित थे। जब उन्होंने इस घटना को देखा तो वे समझ गए कि भूख के कारण ही ऐसा हुआ है, इसलिए ग्रहण के समय कभी इस मंदिर को बंद नहीं किया जाता है। एक और हैरान कर देने वाली बात यह है कि भगवान कृष्ण की इस प्रतिमा का जब अभिषेक किया जाता है तो उनका सर सूख जाता है, क्योंकि अभिषेक के दौरान देर हो जाती है और उन्हें भोग नहीं लग पाता। आखिर प्रतिमा कैसे सूख जाती है, ये आज तक कोई नहीं पता लगा पाया है। ये एक रहस्य बना हुआ है। माना जाता है इस मिस्ट्री टेम्पल प्रतिमा को भूख इसलिए बर्दाश्त नहीं होती क्योंकि श्री कृष्ण जी की इस प्रतिमा का भाव तब तक का है जब उन्होंने कंस का वध किया था। उस समय श्री कृष्ण को बहुत भूख लगी थी। इस प्रतिमा का भाव ऐसा होने के कारण ही श्री कृष्ण की इस प्रतिमा को भूख बहुत ज़्यादा लगती है। इस मंदिर को लेकर एक किंवदंती का यह भी कहना है कि अज्ञातवास के समय पांडव श्री कृष्ण जी की इस प्रतिमा की पूजा करते थे। इसके बाद इस मूर्ति को मछुआरों ने मांग लिया था और वे इस प्रतिमा की पूजा करने लगे। एक बार मछुआरे किसी संकट में फंस गए तो एक ऋषि ने उन्हें बताया कि इस प्रतिमा की पूजा ठीक से नहीं हो रही है, इसलिए इसे समुद्र में विसर्जित कर दो। मछुआरों ने ठीक वैसा ही किया। इसके बाद श्री कृष्ण की यह प्रतिमा समुद्र की में एक ऋषि को मिली। उन्होंने समुद्र से इस प्रतिमा को बाहर निकाला और एक वृक्ष के नीचे विश्राम करने के लिए बैठ गए। इसी दौरान उनकी यह प्रतिमा इसी स्थान पर स्थापित हो गई। दोस्तों, कृष्ण जी की इस दिव्य प्रतिमा के बारे में आपका क्या विचार है, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर साझा कीजिए। और अगर आपके आसपास आपके साथ कोई घटना घटित हुई हो जो किसी चमत्कार से कम नहीं हो तो वे हमारे साथ ज़रूर साझा कीजिए। धन्यवाद।